कैसे हैं आप सभी उमीद है आप सभी ठीक ठाक होंगे वेल्केम यू ओल वन्स अगेन तुद लेक्चर सीरीज हम जो लेक्चर सीरीज कंट्यूनु किये हुए थे आज इसका हम एक और लेक्चर लेकर आए हैं ओनलाइन लेक्चर हमने बीएस से पार्ट थर्ड की यूनिट से यूंद बात किया था लेक्चर सीरीज में और इसके हम अब तक चारव पड़ चुके हैं यह पाचवा लेक्चर है जो हमने लास्ट लेक्चर पढ़ा था चौता लेक्चर उसमें हमने देखा था कि हम अस्ट फल्किये संकुलों के लिए सीज़ एसे की कैलकुलेशन किस प् इस भऽिए संब्सक्रीस की अज्चु आ कि इस फल्किय संकुलों में डिल्स फर्रस इसकि अधर्ण कि हम देखेंगे के मिलोम मुद्सक्राइशन किस प्रकार रियो बिल्किल उसी तरह से करेंगे जिस तरह से अस्टफल की संकलों में की थी बस हमें ये पता होना चाहिए कि चतुस संकलों में d orbital किस प्रकार विपार्टित होती है बाकी calculation बिलकुल वैसे ही होंगी जिस तरीके से हमने अस्टफल की संकलों में ची थी और दूसरी बात यहां सब्सक्राइब और सिंपल है संक्राइब तो ऑप संख्राइब के लिए अलग तरीक से के तरीके से च Laurie स्कुल होते हैं वहां पर पेरिंग नहीं होती इलेक्टरों ऊपर चला जाता है जब कि जो निम्रे चक्रण संकुल हैं वहां पर इलेक्टरों ऊपर न जाकर नीचे ही युग मू बना लेता है तो इससे CFSC में थोड़ा सा डिफरेंस आ और पेरिंग एनर्जी में भी डिफरेंस आजाता है वह यहां पर केस नहीं होगा क्योंकि हमारे जितने भी चतुस फल्किये संकुल होते हैं वह केवल क्या होते हैं उच्च चक्रन संकुल होते हैं यानि हाइश इस्पिन होते हैं क्यों इसका पहली तीसरे लेक्चर में हम याने की डेल्टा कम है तो प्यारिंग एनर्जी क्या होगी जादा क्योंकि गैप तो कम है तो इलेक्ट्रोन आसानी से नीचे से उपर जा सकता है लेकिन अगर पेर कराना है तो एनर्जी हमको जादा देनी पड़ेगी तो इसलिए यहां पर चतुस फल्किये संकुलों में पत्रेख का जया है तो यह कम होने की वजह से इलेक्ट्रोन आसानी से नीचे से उपर चला जाता है तो यहां पर लोइस पिन केस नहीं आता यानि हमेशा होते हैं हाइं स्ब्सक्राइब संकुल होते हैं चाहे तो हम यह लिख लिए कि चतुस फल्किय संकुल क्या होते हैं सदैव उच्च चक्रण संकुल होते हैं चतुस फल्किय सदैव क्या होते हैं हमारे उच्च चक्रण संकुल होते हैं सदैस उच्छ चक्रन संकुल होते हैं तो पहले हम टेबल बना लेते हैं जिस तरह से हमने आस्टफल की संकुलों में बनाई थी यहां इत तरफ हम लिखेंगे इलेक्ट्रोनिक विन्यास पिर हम देखेंगे इलेक्ट्रोनों की फिलिंग यानि इलेक्ट्रोनों का भराव और फिर हम देखेंगे सी अप्रसी तीन कॉलम बना लेते हैं यहां पर भी हम अलग अलग विन्यास के लिए देखेंगे सबसे पहले हम क्यालकुलेशन करें उससे पहले हम देख लेते हैं कि हमारे चतुस्फल की इस अंकुलों में दी और्बीटल का विपाटन किस प्रकार होता है हमने जब लास्ट लेक्चर पढ़ा था तीसरा लेक्चर उसमें देखा था पांच दी और्बीटल है पांचों की पांचों जब कोई लीगेंड धातु आइन के समीप नहीं है तो पांचों की पांचों कैसी है डी के लोगों समान मात्रा में प्रभावित करते हैं तो सभी डी और्बिटल की एनर्जी जो होगी वह एक साथ बढ़ेगी लेकिन ऐसी कंडिशन एक्चुल में होती नहीं है और फिर क्या होगा फाइनली डी और्बिटल दो भागों में तूट जाएगी यहाँ पर तीन डी और्बिटल उपर चले जाएंगे और दो डी और्बिटल नीचे चले जाएंगे ऐसा क्यों हुआ हम थर्ड लेक्चर में बता चुके हैं आपको जानना है तो थर्ड लेक्चर में जाकर दुबारा देखिए हमने बताया था वहाँ पर जो डी और्बिटल जादा प्रभावित होंगी उनकी अनरजी बढ़ जाएगी तो यह तीन डी और्बिटल लिगेंड उव सिफ जादा प्रभावित होने की वज़े से उपर चले जाती है और दो डी और बिटल नीचे रह जाती हैं तो इसको हम कहते हैं और यह रहे गा हमारा टी टू सैट बीच शेन्टर यहां से यहां तक एनर्जी इसके सेंटर यानि यह एक आंदे घ्टिक करेंक स्क्रन किसें100 ge स्थाइबल है क्यों है क्योंकि और जिसकी अनर्जी सबसे कम होती है वह सब से ज्यादा स्थेबल होता है तो हम इसके रैस्पेक्ट में सी एटफ्र की की घरना तो नहीं कर सकते कॉन साथ लेकर चलते हैं इकसाइटेड इस्टेड तो हम केवल इतना लेकर पर चलेंगे और एक्साइटेCause को लेकर चलेंगे यहां से हम सीसी की गढ़ना करें होगा फोकस और लोगा all इसके अनर्जी क्या है कम है और जिसके का मोते है वो स्टैमख से सबस्था में और दिये तो क्या होगा डी और्बिटल दो भागों में तूट जाएगी तीन डी और्बिटल ऊपर चली जाएंगे और डो डी और्बिटल नीचे आ जाएंगे यह हमारा इसेट टी टू सेट यह हमारा बेरी सेंटर जिसकी एनर्जी क्या है 0 क्योंकि हमने excited state की energy को क्या माल लिया है assume कर लिया है जीरो ताकि हमारी calculation easy हो जाए है ना यहां से यहां तक का जो gap रहेगा इंडी orbitals ने क्या किया energy को त्यागा sign आएगा minus किदनी energy को त्यागा 0.6 delta delta मतलब cfc इतनी energy इन्होंने निकाली कौन से संकुल पढ़ रहे हम चत्स फल्किए टेटराहडर तो यहां पर हम क्या लिखेंगे टी का मतलाफ टेटराहडर चत्स फल्किए वां पर हमने क्या लिखाता वं क्या फ्रतब किये संकुल तो delta लिखाता और यह ज़ो cfc रिलीज होगी वह चत्ना फ्रतों के लिए की यह होगी उपने इसको यहां पर किस से रिप्रेजंट किया किसे प्रदरशित pói यहां सबपर कितने बोर 0.4 डेल्टा टी ठीक है यहां फिर हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं 6DQ और यह क्या हो जाएगा 4DQ माइनस 6DQ प्लस 4DQ दीक्यू में कोई चेंज नहीं है डैक्यूरल दौनों में ही सेम है वहां पर भी हमने अक्ट्राहधेरल में अस्ट فल के हैं जब उमने लिखा था तब भी यूनिट डैक्यूरल ही लिखी थे video या पर भी ह्युद्ग एक यूनिट है लिकीरment एकिर सटनल और और उस्थ फल्क के निरुकई की गई एऎ यानिकि अट ब्रब्रपर, यानि nellabellra, दोनों ही संकुलों की एस्ट फल्प के लिए इन बियोखाइन की गई है तो अब हम फॉर्मुला ते के लिए बिलकुल वही फॉर्मुला हो गा जो पहले केल्कुलेत क्या थक लिए बनावर क्या होगी यह का सी 기대 15 अवस्था और ये कौन सी इस्पलीटेड इस्टेड विपार्ठित अंवस्था ये कौन सी अवस्था है विपार्टत अवस्था तो इसकी एनर्जी लिखेंगे इसको क्या लिख दिया SS Splitted State यानि विपाटित अवस्था की Energy मैंसे Minus करूंगी किसकी Excited State की Energy यानि कि विपाटित अवस्था की जो उर्जा निकल कर आएगी उसमेंसे मैं किसको Minus कर दूंगी उत्तेजित उर्जा की Energy को Minus कर दूंगी तो जो बचेगा वो हमारे पास क्या हो जाएगा CFSE क्योंकि हमने अपनी Calculation को Easy बनाई रखने के लिए इसकी उर्जा को कितना माना है शून्य माना है तो यह जो Excited State की Energy होगी यह क्या होगी शून्य तो हम Splitted State विपाटित अवस्था की जो भी Energy आईगी उस मैंसे जीरो घटाएंगी तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा इसका मतलब जो CFSE जो होगी वो केवल किस पर Depend करेगी Splitted State यानि कि विपाटित अवस्था पर ही निरभर करेगी तो हम यह इसकी अब यह विपाटित अवस्था की Energy ही क्या होगी CFSE तो इसकी Energy को हम कैसे calculate करेंगे उसका formula तो लिखना पड़ेगा तो यहाँ पर जो formula लगता है वो यह है CFSE एक E set है हमारे पास एक T2 set है यहाँ पर जो Electron भरे जाएंगे उनको हमने माल लिया P क्या माल लिया P multiply by कितनी Energy है इनकी minus 0.6 delta T P क्या है यहाँ पर E set के अंदर उपस्तित Electron जो भी Electron होगे 1,2,3,4 जो भी Electron होगे वो क्या होगे यहाँ पर P ठीक है पिलस एक T2 set है इसमें जो भी Electron उपस्तित होगे 1,2,3 जो भी उपस्तित होगे उनको हमने दे दिये नाम Q multiply by कितनी energy 0.4 delta T तो यह होगे इसकी energy delta T की term में एक formula तो हम यह use करेंगे साथ ही यहाँ पर क्या आएगी pairing energy भी आएगी साथ ही formula में क्या आएगी pairing energy लेकिन अगर आपको पिछले lecture का याद हो जब हमने अस्टिफल की संकुलों में जो उच्च चक्रन संकुल थे उनके लिए CFSE का गढ़ना की थी तो हमने देखा था जितने भी उच्च चक्रन संकुल थे उनमें pairing energy क्या आ रही थी? 0 आ रही थी क्यों आ रही थी 0? क्योंकि क्या होता है? excited state में भी उतने ही pair बन रहे हैं और splitted state यानि विपार्टित अवस्था में भी उतने ही pair बन रहे हैं तो वो दोनों एक दूसरे को क्या कर देते हैं? cancel कर देते हैं एक दूसरे की energy को इसलिए overall pairing energy युगमा नूर्जग क्या निकल कर आती है? यह हमारे पास शून निकल कर आती है अच्छा यह जो हमने cfac निकाली यह किसकी term है? delta t की term में है और अगर आपको पिछले lecture का कुछ याद हो तो मैंने एक formula लिखाया था बताया था कि जो delta o होता है यानि कि अस्टफल की संकुलों में जो विपाटन होता है वो जाधा होता है और जो चतफल की संकुलों में विपाटन जो होता है वो कम होता है तो यानि कि delta o क्या होगा? जाधा और delta t क्या होगा? कम होगा तो delta t, delta o से कितना कम है? तो हमने एक relation दिया था delta t जो है वो 4y9 चार बटे 9 गुणा कम होता है delta o से कौन? delta t तो यहाँ पर जो हम cfse की गड़ना कर रहे है यह किसकी टर्म में? delta t की टर्म में है अगर मुझे delta t को किसमें चेंज करना है delta o की टर्म में करना है तो इस relation को मैं यहाँ पुट कर दूँगी यानि कि यह जो energy निकल कर आईगी यह delta t की टर्म में होगी और मुझे delta t को हटाना है तो मैं क्या कर दूँगी? 4y9 delta o कर दूँगी यानि कि पहले एक point लिख ले उच्छे चक्रण संकुलों में यह छोड़िए जब हम calculate करेंगे तब ही यह बात clear करेंगे ताकि आपको अच्छे से याद हो जाए यहां अगर हम देखें तो cfse को मैं क्या कर सकती हूँ? यह है ना p into minus 0.6 plus q into 0.4 यह formula है और यह जो energy आएगी किसकी term में आएगी? delta t की term में आएगी यह जो energy है cfse है किसके form में? delta t की form में है delta t के रूप में है और मुझे से किसमें change करना है? मुझे तो delta o चाहिए यानि कि मुझे delta t की वज़ाए delta o चाहिए और delta t हम जानते हैं कम होती है delta o से तो कितना कम होगी? तो यह जो relation है delta t बरावर 4 by 9 delta o वो हम यहाँ पूट कर देंगे तो delta t को delta o में change करना है तो हम delta t की जगा क्या रख देंगे? multiply कर देंगे यह से किस से? 4 by 9 delta o से तो अब जो भी cfse निकल कर आएगी वो delta t की term में नहीं आएगी अब किसकी term में आएगी? delta o की term में आएगी क्योंकि हमने delta t को किसमें change कर दिया है? delta o में यानि चतुस फल्किय संकुलों की cfse को किसमें बदल दिया है? अस्ट फल्किय संकुलों की cfse में बदल दिया है तो यह जो है यह relation है किसमें? चतुस फल्किय संकुलों की cfse और 104 की संकुलों की cfc में तो हम यह भी लिख सकते हैं आप इस तरह से भी कैलकुलेट कर सकते हैं cfc ऐसी और इस तरीके से भी कैलकुलेट कर सकते हैं या जब हम इसको multiply कर देंगे 429 Δ Economics को इसके अंदर multiply कर देंगे तो इस formula हो जाएगा-7-PN in p PA 0.18 CheerI डेल्टा O 4Y9 को अंदर multiply कर देंगे तो इस तरीके से निकल कर आएगा तो आप इन तीनों में से कोई सा भी formula यूज करके CFSE की गढ़ना कर सकते हैं चाये तो delta T की form में निकाल सकते हैं CFSE अगर आप delta O की form में निकालना चाहते हैं CFSE वाला जिसमें delta O है प्लस यहां पर भी pairing energy आएगी यहां पर भी pairing energy आएगी और हम देखेंगे कि सभी संकुलों में जितने भी उच्छे चक्रण चंकुल होते हैं उनमें pairing energy क्या रहती है 0 रहती है कितनी रहती है 0 0 ठीक है तो हम तीनों फॉर्मुला से CFSE का गढ़ना कर सकते है यह आपके उपर आप कौन सा फॉर्मुला यूज़ करना चाहते हैं तीनों ही सही है फॉर्मुले किसी से भी CFSE की गढ़ना कीजिए लेकिन मैं जो CFSE कैलकुलेट करूंगी वो डेल्टा O के रूप में कैलकुलेट करूंगी ठीक है तो इसलिए मैं यह बीच वाला फॉर्मुला यूज़ करूंगी आप डेल्टा T की टर्म में निकालना चाहते हैं तो उपर वाला फॉर्मुला यूज़ कीजिए delta o की term में निकालना चाहते हैं तो बीच वाला formula यूज़ कर सकते हैं या नीचे वाला भी यूज़ कर सकते हैं तो चलिए अब हम calculate करते हैं cfse तो आपने ये note कर लिया screenshot ले लिजिए या note कर लिजिए मैं इसे मिटाती हूँ फिर हम calculate करेंगे cfse को ठीक है मैं यह formula लिख देती हूँ एक बार कौन सा formula यूज़ करने वाली हूँ मैं यूज़ करने वाली p into 0.6 minus 0.6 plus q into 0.4 into 4y9 delta o plus p मैं यह formula यहाँ पर use करने वाली हूँ जो कि मैंने आपके सामने लिख दिया है अब हम करेंगे calculation तू यहाँ करें पक 155 together कर दो वाँ बाली हूँ पो और धज़ टिया है और दो नवाली हूँ ढवब लाली हूँ करेंगे यू है वाली हूँ यह ज़द रगली करें डोदा unsै यहाँ दिंज़ यहाँ ечение तूर मैं यहाँ कि हम जानती है यहां पर इस प्लेटिंग् कैसा हुई दौडी और्बिटल नीचे है तीन दी और्बिटल उपर है यान कि यह जो सेट है यह इस एक और ये तीन जो आर्बिटल है ये टी टू सैट है तो सबसे पहले हम कौनसी के लिए दिश्किस बिन्यास के लिए देखेंगे दी बन में एक इलेक्ट्रोन रहेगा excited state में जब लीगेंड आये तो डी और्बिटल दो भागों में टूटी इलेक्ट्रोनों का पुनर वित्रन होगा तो इलेक्ट्रोन सबते पहले कहां जाना पसंद करेगा निम्न उर्जा की कक्षकों में तो यहाँ पर कितना एलेक्ट्रोन रहेगा एक एलेक्ट्रोन अब cfse calculate कर लेते यह e set है इसमें जितने भी एलेक्ट्रोन होंगे उसको किस से प्रदर्शित किया है हमने p से प्रदर्शित किया है यानकि यहाँ पर p की संख्या क्या होगी क्या होगी एक electron है तो P की जगे हम क्या रखेंगे 1 multiply by minus 0.6 प्लस T2 में कितने electron है 0 तो Q की जगा पर हम क्या रखेंगे क्योंकि जगा पर हम रखेंगे 0 into 0.4 multiply by 4 by 9 delta O ठीक है pairing energy की बात करें युगमन उर्जा तो ना तो यहाँ पर कोई युग में है ना यहाँ पर कोई युग में है इसका मतलब pairing energy यहाँ पर कितनी जड़ेगी 0 pairing energy क्या है यहाँ पर युगमन उर्जा कितनी है 0 चुकि कोई युगमो बनाई नहीं है तो युगमन उर्जा क्यों होगी तो 0 तो यह answer कितना आ जाएगा यह आ जाएगा minus 0.6 into 4 by 9 delta O एक electron जाएगा E में तो विन्यास क्या हो जाएगा E1 T2 में 0 और CFS कितनी निकल कर आई minus 0.6 into 4 by 9 delta O यहाँ फिर इसको यह भी लिख सकते है minus 0.27 delta O यह आप calculate कर लिजेगा मैं इतना इतना लिखूंगी बाकि आप इनको solve करेंगे तो इतना answer आएगा और ऐसी बाकि सबको भी solve करेंगे तो उनका answer आजाएगा इतना काम तो आप खुद कर सकते हैं ना घर पे इतना तो मैं expect कर सकते हूं आप लोगों से बाकि पूरी खिचडी तो मैंने पका के दी दी आपको तो बस खानी है अब हम डी टू के लिए निकालेंगे दी में दो इलेक्ट्रोन ठीक है दो इलेक्ट्रोन जब स्प्लिटिंग हुई तो इलेक्ट्रोनों का पुनर वित्रण होगा तो इलेक्रोन कहा जाना पसंद करेंगी निम्न उर्जा के कक्शिकों में एक ये आ गया ढूसरा एलेक्ट्रोन यहां आ गया दो इलेक्ट्रोन भर दिए भई 25 कितने यलेक्ट्रोन हब है «जिरो तो क्यूके जगाम क्या रखेंगे 0 multiplied by 0.4 into 4 by 9 delta O pairing energy देखें युगमन उर्जा तो अभी भी कोई युगमन नहीं बना है और युगमन नहीं बना तो युगमन energy क्या होगी? 0 तो 0 युगमन energy है कोई युगमन बना ही नहीं है तो इसको calculate कर लें ये कितनी हो जाएगी? minus 1.2 minus 1.2 into 4 by 9 delta O इसको solve करेंगे तो जो भी answer आएगा वो आप अपनी copy में लिख लीजिए तो यहाँ पर cfse कितनी आई? minus 1.2 into 4 by 9 delta O cfse आईगी cfse आईगी विन्यास क्या होगा? दौनव electron कहा गए? t2 set में गए sorry e set में गए तो 1 2 विन्यास क्या हो जाएगा? e में 2 electron, t2 में 0 electron है ऐसे ही अब हम किसके लिए करेंगे? d3 के लिए जब d में कितने electron होंगे? तीन electron मौझूद होंगे ठीक है? splitting हुई, दो भागों में 2td orbital अब हम जानते हैं electron निमन उर्जा के कक्षकों में जाएंगे तो एक भर दिया, दो भर दिया अब तीसरा electron कहां जाएगा? यहाँ पर ही pairing करेगा यहाँ फिर उपर जाएगा? बताओ गई, बताओ, कहां जाएगा? अब तो मैंने पिछले 3 lecture में चिला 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 की यही बात बोल दी अब तो तुम लोग खुद से बता सकते हो ना कि अब भी मुझसे ही मेनद कराओगे थोड़ी मेनद खुद कर लो गई थोड़ा सा तो पढ़ लो, थोड़ा सा तो ध्यान दे लो क्या आएगा? अभी अभी जस्ट लेक्चर शुरू करने से पहले मैंने बताया ना कि यह सभी क्या है? उच्छे चक्रण संकुल है इनमें गैप जो होता है वो कम और पेरिंग एनर्जी जो होती है वो जादा यानि कि डेल्टा तो कम है और पेरिंग एनर्जी क्या है? जादा यह गैप कम है तो इलेक्ट्रोन आसानी से नीचे से उपर जा सकता है लेकिन अगर मैं इलेक्ट्रोन को यहाँ पर लेकर आऊं तो उसके लिए मुझे बहुत एनर्जी खर्च करने पड़ेगी तो मैं जादा खर्चा क्यों करूं जब मेरा काम कम में बन रहा है तो मैं क्यों एनर्जी खर्च करूं भाई, मैं तो कम से काम चला लूँगा तो यह कहा जाएगा इलेक्ट्रोन तीसरा उपर जाएगा युग्मो नहीं बनाएगा, क्या करेगा? उपर वाली कक्षकों में जाएगा, जब तक सारी कक्षक पूरी तरह से ना भर जाएगी, तब तक कोई युगम नहीं बनेगा, तो जो इस तरह के संकुल होते हैं, उनी को तुम कहते हैं, उच्चु चक्रन संकुल, युगमन नहीं होगा, युगमन नहीं हुआ, ये उपर ग अब T2 में कितने electron है एक तो Q की जगा पर हम क्या रखेंगे एक multiplied by 0.4 into 4 by 9 delta O pairing energy देखें अब भी कोई यूगम नहीं बनाएं तो pairing energy क्या रहेगी? 0 pairing energy क्या रहेगी यहापर? 0 तो यह कितना आ जाएगा? minus 1.2 plus 0.4 into 4 by 9 delta O कितना आ जाएगा यह? यह आ जाएगा minus 0.8 into 4 by 9 delta O इसको solve कर लीजेगा आप तो minus 0.8 into 4 by 9 delta O solve कर लीजेगा जैसे मैंने यहापर solve किया है solve किया तो कितना है था minus 0.27 ऐसे इसको solve करेंगे तो कुछ आएगा इसे इसको solve करेंगे तो कुछ आएगा वो आप कर लीजेगा उसके लिए आपके लिए थोड़ा सा काम है वाकी काम तो मैं करे दे रही हूँ तो इसकी energy कितनी आए? 0.8 into 4 by 9 delta O electron का बिन्यास देखें तो 2 electron तो गए है E में और तीसरा electron कहां गया है? T2 में electron का युगमन नहीं हुआ कहां चला गया? T2 में तो बिन्यास क्या हो जाएगा? E में 2 है और T2 में 1 electron गया है ठीक है? ऐसे ही हम D4 बिन्यास के लिए करेंगे अब कैलकुले D4 के लिए तो यहाँ पर हमने 4 electron भर दिये जब लीगेंड आया D orbital दो भागों में 2T फिर से electron बरे जाएंगे तो एक electron, दो electron हम जानते हैं gap कम है, pairing energy जादा है तो electron, तीसरा कहा जाएगा? उपर जाएगा चौथा भी कहा जाएगा? उपर जाएगा पांच भी कहा जाएगा? उपर जाएगा लेकिन अभी हम कितने electron भरने हैं के वह चार तो एक, दो, तीन और यह चला गया चार, अब calculate करें CFSE तो यहाँ पर P की जगह क्या रखेंगे? 2 into minus 0.6 Q की जगह, अब T2 में कितने electron है? T2 में भी 2 electron है तो Q की जगह पर हम क्या रखेंगे? 2 multiplied by 0.4 into 4 by 9 delta O प्लस, अभी भी कोई युगमों नहीं बना है तो pairing energy क्या रहेगी? 0 तो यह हो जाएगा minus 1.2 plus 0.8 multiply by 4 by 9 delta O तो कितना निकल कर आएगा? minus 0.4 into 4 by 9 delta O तो कितनी निकल कर आएगे? minus 0.4 into 4 by 9 delta O विन्यास क्या रहेगा? 2 electron गए E में 2 electron गए E में और 2 ही electron है T2 में तो विन्यास हो जाएगा E2 और T2 E में भी 2 और T2 में भी 2 electron ठीक है? तो इस तरीके समने CFSE calculate की D4 के लिए अब हम देखेंगे D5 के लिए यह हो गया D5 D5 बरेंगे 5 electron फिर से बरे जाएगे तो 1, 2, 3, 4 और 5 वा electron कहा जाएगा? उपर अब CFSE calculate करें तो अब E में कितने electron है? 2 तो P की जगे पर क्या आएगा? 2 ठीक है? T2 में देखें कितने electron रहे? 3 तो Q की जगे पर कितना आना चाहिए? 3 तो यह अब चेंज कर दिया हमने 3 electron हो गए अब देखें तो minus 1.2 plus 1.2 बरावर कितना आजाएगा? आनसर आजाएगा यहाँ पर 0 यानि कि जब D5 condition आएगी जब 5 की 5 ओडी ओर्बिटल भरी हुई होगी तो CFC हमारे पास क्या आएगी? 0 5 की 5 ओडी ओर्बिटल भरी हुई हैं Half field है तो विन्यास क्या हो जाएगा? E में 2 T2 में 3 electron CFC क्या हो जाएगी हमारे पास? 0 कोई यूग्म नहीं बना है इसलिए अभी भी पेरिंग एनर्जी क्या है? हमारे पास 0 मौजूद है अब हम ऐसे देखेंगे D6 ओडिन्यास के लिए अब क्या होगा? D6 पाच ओर D ओर्बिटल भर गई यूग्मन शुरू हो जाएगा यहां तो एक यूग्मू बन गया अब यहां देखते हैं 6 electron बनने हैं पहला यहां जाएगा दूसरा यहां जाएगा तीसरा gap कम होने की वज़े से कहां जाएगा? उपर जब तीसरा उपर गया तो चौथा और पाँचवा भी उपर जाएगा अब पाँचोडी ओर्बिटल भर गेंगे अब हमारे पास कोई पॉसिबिलिटी नहीं है अब हमको क्या करना पड़ेगा? यूग्मन करना ही पड़ेगा तो छटवा electron कहां आएगा? निम्न उर्जा के कक्षिकों में और क्या बनानेगा? यूग्मन बना लेगा तो ठीक है यहां पर यूग्मन बन गया CFSE की calculation करेंगे फिर से अब E में कितने electron मौझूद हैं? एक, दो, तीन तो P की जगा पर हम क्या रखेंगे? P की जगा पर हम क्या रखेंगे? P की जगा पर हम रखेंगे 3 ठीक है? T2 में देखें कितने electron हैं? T2 में 3 हैं तो Q की जगा पर क्या रखेंगे हम? 3 calculate करते हैं pairing energy की बात करें अब तक तो कोई यूग्मन नहीं बना था लेकिन अब क्या बन गया? एक यूग्म बन गया और हमने सुरू में क्या किया था? इसकी energy में से इसकी energy को घटाया था क्योंकि इसकी energy 0 थी तो हम घटायेंगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा लेकिन इसकी energy 0 है यूग्मन energy 0 नहीं है यानि यूग्मन ऊर्जा 0 नहीं है इसमें जो यूग्मन बनेगा वो उर्जा तो मौझूद रहेगी और उसे हमें मानना भी पड़ेगा calculate भी करना पड़ेगा तो यहाँ पर कितनी pairing energy है? 1P की यहाँ पर भी एक यूग्मन बनाए तो यहाँ पर भी कितनी है? 1P इसकी उर्जा में से इसकी उर्जा को गटाएंगे तो बचेगा क्या हमारे पास? 0 यानि कि यहाँ पर भी pairing energy कितनी आएगी? 0 आएगी pairing क्योंकि अभी भी कोई pairing energy नहीं है जितने इसने pairing energy निकाली उतनी इसने भी pairing energy दी तो दौनों की pairing energy ने एक दूसरे को क्या कर दिया? cancel कर दिया योगमान उर्जा ने एक दूसरे को क्या कर दिया? cancel कर दिया वई तो फिर हमारे पास कोई योगमान उर्जा नहीं बच्ची है कोई pairing energy हमारे पास नहीं बच्ची हुई है तो हम pairing energy को क्या लेंगे हाँ, 0 लेकर चलेंगे, तो pairing energy 0 है, अब calculate कर लो, minus 1.8 plus 1.2 into 4 by 9 delta O, तो यह कितरा आ जाएगा, यह आ जाएगा, minus 0.6 into 4 by 9 delta O, फिर से repeat होना, शुरू हो जाएगा, विन्यास क्या रहेगा, E में कितने हैं, 1,2,3 electron E में हैं, और 3 electron T2 में, तो विन्यास हो जाएगा, E3, T2, 3, विन्यास अमेशा, जब पहले आप इस तरीके से diagram बना लेना, अगर exam में आपको विन्यास पूछा जाए, तो पहले diagram बना लेना, जहां D orbital split हो रही हो, फिर उसमें electron भरना, और यह भी ध्यान रखना कि संकुल कैसा है, उच्च चक्रण है या निम्न चक्रण, क्योंकि उच् सचने के ज़रूरत है यी फिर तो उच्च चक्रण ही बनेंगे और उच्यच चक्रण वनेंगे तो electron हो का युगमन का जरूरत कराने के ज़रूरत नहीं हमको लीग होता है, मैं निम्न चक्रण संकुलों में होता है, यह उग्योंक्षे लिए क्demal कृक्ट करते हैं, वैसetr त देंगे क्या आप कर लेंगी क्या छोड़ दूं क्या नहीं आपका वरोसा की लिए तुं लोग hm 27 के लिए बडते हैं यहां बहूंज यहां पर आएगा ठीक है दुवारा की पहला इंदो दूसरा इलेक्ट्रोन तीसरा चौथा पांचवा अब कोई ऑप्शन नहीं है छटवा इलेक्ट्रोन का आएगा नीचे फिर साथ वाइगा नीचे तो इस तरीके से पर यहाँ पर क्यों गया क्योंकि गैप कम है पेरिंग एनर्जी जादा है तो इलेक्ट्रोन पेरन नहीं बना पाएगा और डेल्टा कम है तो वो उपर जाना पसंद करेगा ना कि युगमों बनाना ठीक है वह बार बार इसी बात को बोल रही है कि ए कहां पर युगमन जाए उतना ही बैटर है इसलिए मैं बार बार रिपीट कर रही हूं ठीक है तो उमीद है कि आप लोग अच्छे से याद कर लेंगे इस बात को तो अब हम कैलकुलेट करते हैं अब अगर हम इमें देखें कितने एलेक्टरोन मौझूद है इमें चार है तो फी की जगापर हम क्या रखेंगे चार मल्टिप्लाइड वाई-0.6 प्लस टीटू में कितने एलेक्टरोन है तीन मल्टिप्लाइड वाई-0.4 इंटू 4 वाई-9 प्यारिंग एनर्जी देखें यहां पर कितने युग मों बन रहे ह दो तो यहां की पेरिंग एनर्जी कितनी होगी दो यहां पर भी कितने युग मों बन रहे हैं दो यहां की पेरिंग एनर्जी क्या होगी दो तो यह क्या कर देंगे एक दूसरे को कैंसल क्या कर देंगे एक दूसरे को कैंसल क्योंकि इसकी एनर्जी में से इसकी एनर्जी को नहीं है तो युगमन उर्जा तो रहेगी ना इसमें तो दो प्रेंग एनर्जी इसकी है दोनों ने एक दूसरे को कैंसल कर दिया इसलिए ओवरॉल प्रेंग एनर्जी क्या आएगी हमारे पास जीरो जीरो जैसा कि अगर आपने पिछला लेक्चर ध्यान से सुना हो तो मैंने वहां भी कहा था कि बहुत से बुक में पेरिंग एनर्जी को ये लोग जीरो नहीं लिखते पेरिंग एनर्जी को जितने युगमू बन रहे हैं को तिनी पेरिंग एनर्जी लिख देते हैं ले समय तो सब्सक्राइब और यहीं नहीं थे देए वहीं नहीं पर कितिञी आती सब्सक्राइब यह रेखुन कुछ भी नहीं है ना जो जिन्हों लेने का और ना लेने का यह तो आपके उपर है हालांकि जब आपको एक्जाम ने जाएंगे कोई इस्टेंडर्ड एक्जाम देने जाएंगे वहां पर आपको सोचना पड़ेगा अगर आपके पर तीन ओप्षन ऐसे हैं जहां पर पेरिंग एनर्जी मौझूद है और एक तो अगर ऐसी कंडिशन आ जाते जहां पर दोनों दी गई हो एक पेरिंग एनर्जी वाला भी दिया गया और बिना पेरिंग एनर्जी वाला क्योंकि जो स्टेंडर्ड कंडिशन है वह तो रिफ्रेंस के साथ ही आती है जो कि हम कर रहे हैं समझ में आया तो अच्छी बात है देल्टा ओ तो यह आ जाएगा माइनस 1.2 इंटू 4Y9 देल्टा ओ वही रिपीटो कर आ गया माइनस 1.2 इंटू 4Y9 देल्टा ओएलेक्ट्रोन कैसे भरे गए हैं इमें हैं चार इलेक्ट्रोन और T2 में हैं तीन इलेक्ट्रोन तो विन्यास हो जाएगा E4 T2 3 ऐसे ही अब हम हम D8 के लिए करते हैं साथ और यह हो गया हमारा आठवा इलेक्ट्रोन बरदिया हमने आठ इलेक्ट्रोन दुबारा से इलेक्ट्रोनों की फिलिंग करेंगे एक दो तीन चार पाच छटवा इलेक्ट्रोन साथवा और अब कोई अप्चन नहीं है कहा जाएगा आठवा इलेक्ट्रोन ऊपर तो अब कैलकुलेट कर लेते हैं वही इमें कितने एलेक्ट्रोन है चार तो पी की जगह पर क्या आएगा चार तो क्यूं की जगह पर क्या आएगा क्यूं की जगह पर भी आएगा चार यूगमन उर्जा को देखें तो यहां पर कितनी पियरिंग तीन की पेरिंग है और यहाँ पर भी कितनी पेर बन रहें तो तीन से थीन कैंसील हो गया पेरिंग्ट अबी भी जीरो पेरिंग एनरजी को हम क्या लेकर चलेंगे जीरो जितना भी हमने कैलकुलेट किया उच्छ चक्रण संकुल में हर जगा हमने पेरिंग एनर्जी को क्या रखा है जीरो तो यह कितना आएगा भई कैल्कुलेट कर लो जल्दी से माइनस 2.4 प्लस 1.6 इन्टू 4.9 डेल्टा ओ तो यह हो जाएगा माइनस 0.8 इन्टू 4.9 डेल्टा ओ विन्यास क्या हो जाएगा इ में हैं 4 इलेक्ट्रोन और टी टू में कितने हैं तीन 4 इलेक्ट्रोन तो एक दो तीन 4 पाँच 6 7 और 8 E में कितने है, 4, T2 में भी कितने है, 4 electron, यह हो गया, विन्यास, अब D9 के लिए देख लेते हैं, एक और electron बढ़ा देते हैं, फिर से filling करेंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, और यह हो गया, हमारे पास 9 electron, अब अगर हम calculate करें, CFC, तो E में कितने है, 4, तो P की जगह पर क्या आएगा, 4, T2 में अब कितने electron हो गए, 5, तो Q की जगह पर भी क्या आजाएगा, Q की जगह पर आजाएगा, 5, into 4 by 9, delta O, pairing energy देखें, 4 pair यहाँ है, 4 pair यहाँ है, तो pairing energy क्या रहेगा, बीबी, 0, तो अब भाई calculate कर लो, जल्दी से, minus 2.4, plus 2.0, into 4 by 9, delta O, तो यह निकल कर आएगा, minus 0.4, into 4 by 9, delta O, निकल कर आया, बिन्यास क्या हो जाएगा, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, यह 9, E में कितने electron, 4, T2 में कितने electron, 5, तो यह हो गया हमारा बिन्यास, याद रखिएगा, यह बिन्यास कहा से आता है, ऐसे नहीं भरने electron, मैंने बनाए जरूर एक level में, यह D, लेकिन मैंने यहाँ पर पहले ही classify कर दिया है, कि एक level में लिखे जरूर है, लेकिन यह Vipartic D orbital है, एक E set है, और एक T2 set है, यह नीचे वाली, कम energy वाला set है, और यह उपर energy वाला set है, तो electron जब भी भरिएगा आप, तो हमेशा ऐसा बनाईएगा, फिर consider करके electron देखिएगा, कि E में कितने electron हैं, और T2 में कितने electron हैं, तभी electronic विन्यास को लिखिएगा, वरना गलत हो जाएगा, समझ रहे हैं आप, कोई बहुत बड़ा rocket science नहीं है, बहुत आसान है भई, यह तो, कोई tough है क्या है, अगर आपको tough लग रहा है, तो समझ, आपके दिमाग में जरूर कोई गडवर घोटा लाएगे, यह बहुत आसान ची आपके दिमाग से निकलने वाला नहीं है यह, ठीक है, तो अब एक और condition बचिया हमारे पास, उसके लिए भी calculate कर लेते हैं, d10, पूरी भर गई d orbital, तो यह जो बचा हुआ है, यह भी पूरा कर दिया, d orbital complete भर गई, जब d5 में 0 थी, तो d10 में भी क्या आएगी भई, 0 ही आए तो भी 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, बिन्यास हो गया, e में 4 और t2 में, कितना, 6 electron, t2 में कितना है भई, 6 electron है, और cfc क्या हो गई हमारी, cfc हो गई हमारी, 0, चाहें तो calculate कर लो, कर लेते हैं भई, सब के लिए किया, तो इसके लिए भी कर लेते हैं, e में कितने electron, 4, तो p की जगे क क्या रखेंगे, 4, q में कितने electron, 6, तो q की जगे क्या रखेंगे, 6, 4, 9, delta, 5 पेर यहां पर है, 5 पेर ही यहां पर है, तो पेरिंग energy क्या रहेगी, 0, यह हो जाएगा, minus 2.4, plus 2.4, बराबर, 0, समझ में आई, तो इस तरीके से हम calculate करते हैं, CFSE, किस के लिए, चतुसफल की है, संकुलों के लिए, तो हमने calculation सीखी, CFSE की, अस्टफल की संकुलों के लिए किस प्रकार करते हैं और चतुसफल की संकुलों के लिए किस प्रकार करते हैं तरीका दोनों में ही सेम है थोड़ा सा डिफरेंस है अस्टफल कीये में क्या होता है तीन डी और्बिटल नीचे और दो डी और्बिटल उपर होते हैं और चतुसफ अगर यह बैरी सेंटर से नीचे मौझूद है तो माइनस में हो जाएगी और अगर यह दो और्विटल बैरी सेंटर से ऊपर मौझूद है तो यही एनरजी किसमें हो जाएगी प्लस में जैकि अस्टफल के संकुला में हमने देखा उन दो D-orbitलों की एनरजी क्या होती है प्लस 0.6 और यहाँ पर क्या है माइनस 0.6 क्यों क्योंकि यह बैरी सेंटर से नीचे है तो माइनस साइन आ गया क्योंकि एनर्जी रिलीज की होगी ठीक है अगर यह बैरी सेंटर से उपर होती जैसा कि अस्टफल की संकुलों में ठा तो अब पर क्या हूता तो फिर यह प्लस में हो जाती ठीक है और ये बात तो आप जानी गये होंगे अस्टिफल की संकुलों में हमने EG और T2G लिखा था EG और T2G लिखा था यहाँ पर G को यूज नहीं किया है क्यों नहीं किया है इसका जवाब भी हम आपको तीसरे लेक्षर में दे चुके है क्या होता है अस्टिफल की संकुल में सिम्मिती का केंदर उपस्थित होता है Center of Symmetry जो होता है वो भई उपस्थित होता है अस्टिफल की में तो वो जिराडे यहाँ पर एक सफिक्स यूज किया जाता है जिराडे लेकिन चतुसफल की संकुलों में देखते हैं हम तो कोई Center of Symmetry नहीं है कोई संमिती का केंदर नहीं होता इसलिए हम यहाँ पर जिराडे वर्ड का यूज या जिराडे सफिक्स का यूज नहीं करते Simple E और T2 लिखते हैं समझ में आई I hope कि आपको समझ में आया हो और lecture अच्छा लगा हो Please हम इतनी मेहनत कर रहे हैं आप लोगों के लिए वीडियो बना रहे हैं तो प्लीज उनको देखिए पढ़िए सीखिए अपने नोट्स बनाईए तैयारी कीजिए एक्जाम की हम नहीं चाते हैं आपके किसी भी तरीके से नंबर कमाए और आप ये एक्सक्यूज दें कि आपको पढ़ाया नहीं गया परिए हम तो मैनत कर रहे हैं न तो थोड़ी मैनत आप भी कर लिजिए वीडियो देखिए और पढ़िए ठीक है अगली वीडियो में हम लेकर आएंगे कौन-कौन से फेक्टर है जो CFSE को प्रभावित करेंगे अभी के लिए थेंक्यू